हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूँ आप सभी बच्चे जो हैं वो स्टूडेंट्स जो हैं वो अपने घर पर ऑनलाइन अथवा तो ऑफलाइन के थ्रू स्टडी भी कर रहे होंगे। तो बच्चों, मैं हूं Tanveer sir, Adarsh mission high school से। Welcome to my channel study with Tanveer sir. तो बच्चों, आज हम इस वीडियो के अंदर गुजराती का जो निबंध है, ऐसे बहुत ही इंपॉर्टेंट जो बोर्ड के एग्जाम के अंदर सेवन मार्क्स का पूछा जाता है। तो बच्चों, यहाँ पे उसका नाम है उस ऐसे का वर्षा ऋतु, ऋतुओं की रानी वर्षा अथवा तो वर्षा का जो वैभव जो है वो, ये तीन तरह से सवाल जो है पूछे जाते हैं ऐसे के अंदर। चाहे आपको वर्षा ऋतु दे दे ऐसे, या ऋतुओं की रानी वर्षा दे दे, या वर्षा का वैभव दे दे, आपको ये ऐसे हम पढ़ने वाले हैं वही सेम आपको राइट करना है। तो बच्चों, आपको मुद्दे जो हैं वो हमें क्वेश्चन के अंदर दिया ही रहता है ऐसे के अंदर। तो इसमें पहला प्रस्तावना, वर्षा का जो दृश्य है वो, वर्षा का आगमन, પછી वातावरण क्या होता है वो, उसके बाद वर्षा में आवता त्यौहार, कौन कौन से वर्षा ऋतु के अंदर आते हैं त्यौहार, अतिवृष्टि यानी जो अतिवृष्टि जो होता है वो, बीमारी और उपसंहार, ये सारे टॉपिक दिए हैं। इसका मतलब हर एक टॉपिक का आपको एक एक छोटा छोटा पैराग्राफ जो है वो लिखना है। और बच्चों, ऐसे राइट करते समय आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि जब भी ऐसे आप राइट करते हो एकदम साफ सुथरा व्यवस्थित राइट करना और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है जो आपको अच्छे से याद हो उसे आपको पहले लिखना है, ठीक है। बाकी फिर जो कुछ आप लिखते हो एक्स्ट्रा वगैरह वो बीच में लिखना है, ताकि एग्जामिनर जब भी आपकी सप्लीमेंट्री चेक करे तो उसे जब भी वो स्टार्टिंग का पढ़े तो आपसे पहले ही वो इम्प्रेस हो जाए, ठीक है। बाकी की जो गलती होगी उसे उतना ध्यान देगा नहीं, इसलिए आपको लिखते समय हमेशा शुरुआत जो है वो अच्छे से ही करनी चाहिए। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आप प्रस्तावना लिखेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे ઋતુઓ નું ચક્ર ફર્યા જ કરે છે, यानी ऋतु का जो चक्र जो होता है, मौसम का चक्र जो होता है वो चलता ही रहता है। जैसे ठंडी, गर्मी, बरसात, वो चलता ही रहता है। चार चार महीने का हर एक मौसम होता है, ऋतु होती है। આપણને વર્ષા અને શરદ, હેમંત અને શિશિર, વસંત અને ગ્રીષ્મ એમ વિવિધ ઋતુઓનો અનુભવ કરીએ છીએ। अब यहाँ पे बताया गया कि हम वर्षा, शरद, हेमंत और शिशिर, वसंत जिसमें पत्ते झड़ जाते हैं, ग्रीष्म यानी गर्मी, इस प्रकार विविध ऋतुओं का अनुभव हम करते हैं, फील्स करते हैं उनको, मतलब फील करते हैं। ગ્રીષ્મ ઋતુની વિદાય પછી વર્ષા ઋતુનું આગમન થાય છે, यानी ग्रीष्म ऋतु जब चली जाती है तब वर्षा ऋतु का आगमन होता है। साथ ही आगे हमें दिया गया આકાશમાં ઘનઘોર વાદળા ચડી આવે છે। जब बारिश मतलब मौसम आता है तब घनघोर यानी एकदम घने बादल जो हैं वो आकाश में चढ़ जाते हैं। વીજળીના ચમકારા यानी बिजली जो है वो चमकते हुए, વાદળોના ગડગડાહટ यानी बादल की जो आवाज़ जो आती है वो, પવનના સુસવાટા સાથે મેઘરાજાની પધરામણી થાય છે। इस प्रकार यहाँ पे जब बारिश आती है तब उस प्रकार का दृश्य जो होता है वो बादल एकदम मतलब घने दिखाई चढ़े हुए दिखाई देते हैं। आकाश के अंदर बिजली गूंजती है और बादल की जो गड़गड़ाहट जो है वो, और पवन के सुसावटा यानी बहुत एकदम तेज आंधी तूफान जैसी हवा चलती है। इस प्रकार मेघ राजा के आने का मतलब यहाँ पे मतलब इस तरह का मतलब वातावरण हो जाता है मेघ राजा के आने से, यानी वर्षा ऋतु के आगमन से। વરસાદ વરસતા બધે આનંદ થઈ मतलब બધે આનંદ આનંદ થઈ જાય છે। जैसे ही बरसात होती है तब चारों तरफ आनंद ही आनंद, ठंडी मौसम जैसा हो जाता है। બાળકો વરસાદના પાણીમાં છબછબિયા કરે છે, यानी बालक जो बच्चे जो होते हैं वो बरसात के अंदर मतलब पानी को कूद के मतलब जो पानी की आवाज आती है छलछलाहट करते हैं, छबछबिया કરે છે। मोर कड़ा करी नाचे છે। मोर जो है वो नाचता है वर्षा ऋतु के अंदर। મોરના ટહુકા અને દેડકાનો ડવ ટ્રવ ડ્રવ આવાજ સંભળાય છે। इस प्रकार मोर जब बारिश जब होती है तब वर्षा ऋतु के समय मोर टहुका मारते हुए देड़का के मतलब ट्राउ ट्रव करके आवाज सुनाई लोगों को देती है। ભીની માટીનું સુગંધ વાતાવરણમાં ફેલાઈ જાય છે। इस प्रकार गीली मिट्टी का जो सुगंध जो होता है वो पूरे वातावरण में फैल जाता है। વરસતા વરસાદમાં બહાર જવાનું હોય ત્યારે લોકો છત્રી ઓઢીને કે રેનકોટ પહેરીને જાય છે। आगे कहा गया जब बारिश होती है वर्षा ऋतु के अंदर तब जब लोग बाहर जाते हैं तब वो अपने साथ छतरी को लेकर, छतरी को ओढ़ीने मतलब छतरी ऊपर लगाकर अथवा तो रेनकोट पहनकर घर से बाहर निकलते हैं। કેટલાકને વરસાદમાં નહાવાની ખૂબ મજા આવે છે। कितनों को तो मतलब કેટલાક यानी कितने लोगों को तो वर्षा ऋतु के अंदर नहाने की बहुत मजा आती है। ચારે બાજુ પાણી પાણી થઈ જાય છે। जब बारिश होती है तो जाहिर सी बात है ચારે બાજુ मतलब चारों तरफ पानी पानी हो जाता है। જલાશયોમાં પાણીની સપાટી ઊંચી આવે છે। जहाँ पर जलाशय जो है नदी तालाब वगैरह आपने देखा हो खाड़ी वगैरह जो है वो उनका जो स्तर जो होता है वो ऊपर तक भर जाता है, पूर जाता है पानी से। ખેડૂતો ખેતીના કામમાં લાગી જાય છે। તેઓ ખેતરમાં બી વાવે છે કે ઘરું રોપે છે। जब बारिश होती है तब जो खेडूत यानी जो किसान जो है वो खेती में काम करने लग जाते हैं। वो लोग खेत के अंदर बीज को बोते हैं, વાવે मतलब बोते हैं, एंड घरू रोपे छे और यहाँ पे जो बीज होता है उसे वो क्या करते हैं मिट्टी के अंदर रोपते हैं। થોડા દિવસો પછી ધરતી પર લીલુંછમ ઘાસ ઉગી નીકળે છે। यानी जब बारिश होती है तब उसके कुछ समय पश्चात जो हरे रंग की जो घास जो है वो उग जाती है, आपने खासकर मैदान में देखा होगा। ધરતી માતાએ જાણે લીલી સાડી પહેરી હોય તેવું સુંદર દૃશ્ય રચાય છે। अब लेखक ऐसा कहते हैं कि ऐसा लगता है जब बारिश होती है तब जो मैदान जो है वो मतलब धरती माता जो मैदान जो है उसे धरती माता कहा गया। धरती माता ने लीली यानी हरे रंग की जो घास जो है वो पहन उसकी साड़ी पहन ली है, ऐसा सुंदर दृश्य जो है वो मैदान में देखने को मिलता है। ખેતર ખેતરોમાં હરિયાળી પાક લહેરાય છે। अब પાક मतलब यहाँ पे जो है जो खेती जो होते हैं फल वगैरह, ठीक है, वो सब जो है वो यहाँ पे मतलब हरियाली दिखाई देती है। कोई कोई बार આકાશમાં મેઘધનુષ્ય શોભા વર્ધે છે। कई कई बार यानी बारिश के समय जैसे ही पानी पर यानी प्रकाश भी आ गया और बारिश भी हो रही है, तब इंद्रधनुष यहाँ पे इंद्रधनुष दिखाई देता है। साथ ही इस प्रकार आकाश में मेघधनुष जो होता है वो सुशोभित करके और ही उसे मतलब आकर्षक बनाता है वर्षा ऋतु के मौसम को। अब बच्चों इंद्रधनुष यानी रेनबो, रेनबो कैसे दिखाई देता है आपको पता है। जब भी आप इसे एक्सपेरिमेंट भी अपने घर पे कर सकते हो। जब भी बारिश की पानी टपक रहा है उसमें से जब पानी की एक बूंद में से प्रकाश की अगर आप किरण गुजारोगे तो वहाँ पे रेनबो आपको दिखाई देगा। आप ये प्रैक्टिकल जो है वो घर पे भी कर सकते हो। जैसे कि आप एक फुवारा मतलब पाइप से आप पानी डाल रहे हो कहीं पे भी, उस पर एक टॉर्च जला के टॉर्च जलाइए, उसकी रोशनी जो है पानी पे पड़नी चाहिए तो आपको रेनबो का दृश्य वहाँ पे दिखाई देगा। ये प्रैक्टिकल आप घर पे भी कर सकते हो। વર્ષા એટલે અવનવા તહેવારો તહેવારોની તહેવારોની ઋતુ, यानी वर्षा ऋतु मतलब अनगिनत त्योहारों की ऋतु भी कहा जाता है, जिसके अंदर वर्षा ऋतु में रक्षाबंधन, जन्माष्टमी, गणेश चतुर्थी, સંવત્સરી સંવત્સરી અને નવરાત્રી આ ઋતુમાં આવતા મુખ્ય તહેવારો છે। यानी इस प्रकार जो है वर्षा ऋतु जो है वो अनेक त्योहारों की ऋतु भी कहा जाता है। साथ ही पंद्रहवीं अगस्त गांधी जयंती જેવા પણ તહેવારો આ ઋતુમાં આવે છે। साथ ही राष्ट्रीय त्यौहार यानी 15 अगस्त और गांधी जयंती जैसे त्यौहार भी इसी ऋतु के अंदर आते हैं। આ બધા તહેવારો દેશમાં આનંદ અને ઉલ્લાસથી ઉજવે છે। इस प्रकार ये सभी त्योहारों को हमारे भारत देश के अंदर बहुत ही आनंद और उल्लास यानी मजे के साथ उसे मतलब सेलिब्रेट किया जाता है, मनाया जाता है। वर्षा ऋतु કોઈક વાર અતિવૃષ્ટિ થાય છે, यानी वर्षा ऋतु में कई बार जो है वो अतिवृष्टि हो आ जाती है। નદીઓમાં ભયંકર પૂર આવે છે, यानी नदी के अंदर भयंकर पूरा पानी जो है वो भर जाता है। ખેતરોમાં પાક જોવાઈ જાય છે, यानी खेत के अंदर जो भी बीज जो होते हैं वो जोवाई यानी खराब फसल जो है वो પાક मतलब यहाँ पे फसल से फसल जो होती है वो खराब हो जाती है। साथ ही जान माल का बहुत बड़ा नुकसान होता है। વર્ષા ઋતુમાં કોઈક વાર વરસાદ પડતો નથી। अब कई कई बार ऐसा होता है कि वर्षा ऋतु के अंदर बरसात जो है वो पड़ती नहीं है, साथ ही कभी कभी पड़ती भी है तो बहुत कम बारिश जो है वो पड़ती है अथवा तो होती है। ખેતરોમાં અનાજ પાકતું નથી, यानी खेत के अंदर जो अनाज जो है वो उसके बीज जो है वो फसल जो है वो अच्छी होती नहीं है। પાણીની ભયંકર તંગી પડે છે, कई बार तो पानी की भयंकर भयंकर जो है वो तंगी भी पड़ जाती है। તેને દુષ્કાળ કહે છે, यानी अगर तालाब सूखा पड़ जाए, बरसात ना हो तो उसे दुष्काળ बोलते हैं। अगर बच्चों ज़्यादा पानी अगर आ जाए तो उसे अतिवृष्टि कहा जाता है। વર્ષા ઋતુમાં વરસાદ પડવાથી ચારે બાજુ કાદવ કીચડ કાદવ કીચડ થઈ જાય છે. કાદવ कीचड़ मतलब यहाँ पे कीचड़ जो होता है वो वो चारे बाजू में देखने को मिलता है। जब भी बारिश होगी तो वहाँ पे कीचड़ जैसा आपको वहाँ पे रास्ता जो है देखने को मिलता है। માખી અને મચ્છરો ઉપદ્રવ વધી જાય છે। आपने देखा होगा जब भी बारिश होती है तब मक्खी, माखी मतलब मक्खी और मच्छर मच्छर का उपद्रव जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। साथ ही वो लोग क्या करते हैं, लोगों पर हमला बोलते हैं बारिश के समय। તેથી લોકોની મંદગીનું પ્રમાણ પણ વધી જાય છે। यहाँ पे मादगी मतलब मादगी मतलब परेशानी का जो प्रमाण जो होता है वो बढ़ जाता बढ़ जाता है। साथ ही बारिश के समय लोग ज़्यादा बीमार भी होते हैं। इस प्रकार मादगी का प्रमाण जो होता है वो मच्छरों और मक्खियों से क्या होता है, यहाँ पे बढ़ जाता है। उसके बाद आगे दिया है हमें उपसंहार के अंदर वर्षा ऋतु में अनाज પાકે છે। वर्षा ऋतु के अंदर अनाज जो होता है वो वो क्या होता है, पकता है, मतलब अच्छा होता है। ઘાસ ચારો થાય છે, साथ ही घास चारा भी हमें वर्षा ऋतु के समय मिल जाता है। અને જલાશયોમાં પાણીની આવક પાણીની આવક થાય છે। साथ ही बारिश के होने से जलाशय जो होते हैं वो पानी से भर जाते हैं। તેનાથી મનુષ્ય અને પશુ પંખીઓનું પોષણ થાય છે, जिसके कारण मनुष्य यानी इंसान और पशु पक्षी का पोषण होता है उन पानियों से। આથી વર્ષા ઋતુના જેટલા ગુણગાન ગાઈએ તેટલા ઓછા છે। इस प्रकार वर्षा ऋतु की जितनी हम तारीफ करें, जितने गुणगान गाएं उतना ही कम होगा। આથી જ વર્ષા ઋતુને ઋતુઓની રાણી કહે છે। इस प्रकार वर्षा ऋतु को ऋतुओं की रानी भी कहा जाता है। आशा है आप सभी बच्चों को ये वर्षा ऋतु का जो ऐसे जो है वो गुजराती का गुजरात बोर्ड का बहुत पसंद आया होगा। बच्चों ये लगभग सात मार्क्स का सवाल जो है पूछा जाता है क्लास नाइन्थ और टेंथ के लिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है बच्चों, जिसमें आपको मिनिमम ढाई से तीन पेज जो है भरने होते हैं। और जिस तरह यहाँ पे पैराग्राफ वाइज दिया, हर एक टॉपिक का अलग अलग पैराग्राफ्स है, उसी तरह आपको पैराग्राफ बना के राइट करना है। मिलते हैं बच्चों अगले वीडियो में, तब तक दीजिए तनवीर सर को इजाज़त। तब तक के लिए बच्चों जय हिंद जय भारत, और हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें। बाय।